तो अद्पें मेरे प्लोप से लड़ी her yep तर्शन करने कि आप करने कि हमाइप शुट शूद और यहां पर फिंट कांचा किस थ्रेख पुप है तो लें पर भाना रहे हम खाना खाके जिकलिए आगे के लिए हम बना रहे हैं यहां पर पिकनिक मतलब कि हमें लगए बूक और यहां पर इस्टे करके हम बना रहे हैं खाना और बच्चे कर रहे हैं यहां पर इंजॉय क्योंकि यहां पर नल और यहां से लाएंगी दिली पानी क्योंकि खाना बनाने के लिए पानी की ज़रत तो पड़ेग तो चलिए यहां पर खाना तो रेडी हो गया और मैं बना रही हो रोटियां तो रोटी भी हमारी बनने वाली है बाकी गर्मी बहुत ज्यादा हो रही थी यहां पर ऐसा लग रहा था ठंड ओर लेकिन यहां पर ठंड नहीं है यहां पर गर्मी क्योंकि धूप बहुत ज्यादा और ये टाइम शाय धाई बज़ रहा था उस ताइम तो यहां पर धाई बज़े हम बना रहे हैं रोटियां पहाडियों के बीच में यहां पर बनने मारी रोटियां कर नहीं लगदे मुझते तो फ्रेंट्स हम पहुच चुके हैं कांगडा हिमाचल परदेश नगर कोट की मारत अब देखो दर्शन करने जाते हैं थोड़ी दियम में फिर दिखाते हैं तो हमने सुचा था कि हम जिस टाइम पहुचे उसी टाइम दर्शन करेंगे लेकिन बारिश बहुत ज्यादा तेज हो रही थी तो इस विज़े से हम रात को दर्शन करने नहीं गए हम जाएंगे मॉर्निंग में और यह मॉर्निंग का इतना प्यारा व्यू लग राता है अपर सामनों परफ जमी हुई हो तो बहुत ही प्यारा मॉस्व हो रहा था अचले दर्शन नगर्टोटकी माता को हो नगर्टोटकी माता के परश्यों करने जाएंगे कल रात बारी शोईटे तो बराख जेगी जाएंगे माता हैंगे दर्शन के लिए वही मिलता है मैं घट्याएंगे गश्याफी है जामनों जामके त़रो किंदो बहुत है जाम्नों बहुत्स के लिए界ी है अल Config याक तो यहां पर आप नगर कोट की माता के बिल्कुल साक्षा दर्शन करोगे बिल्कुल आमने सामने तो आईए आप भी दर्शन कर लीजिए नगर कोट की माता ऐसी है इतनी सुन्दर और यहां पर बहुत अच्छे से दर्शन करें क्योंकि मंदिर में बिल्कुल भी भीड नहीं थी बहुत ही अच्छे दर्शन करें और दो बार करें तो आप भी जरूर आईए और आप इस महीने में याए तो बहुत आप आपक्टवर के महीने में आएंगे तो बिल्कुल भी भीड नहीं मिलेगी नवरात्रों के बाद और म जैसे नारील का पानी होता है ना मीठा मीठा वैसे ही है बिल्कुल पहुत ही तेस्टी और पहुत ही अच्छा बिल्कुल दिखने में भी एकदम वाइट है आपको दिखाऊंगी मैं और यहां पर मंदिर बन रहा है और यहां पर जड़ना भी था वह उसका रास्ता यहां पर बंद कर दिया गया है और यहां पर अब न्यू मंदिर बन रहा है पूरे चारों तरफ से और यहां पर होता है हवनकुन और यह मंदिर बहुत ही ऊंचा है देखिए बहुत ही ऊंचा मंदिर है और बहुत ही प्यारा और काफी अच्छा मंदिर है तो आप एक बार जरूर बहुत ही प्यारा मंदिर है तो आप भी दर्शन कीजिएगा और बहुत ही सुन्दर मंदिर है बहुत ही सुन्दर मंदिर ही सुन्दर मंदिर है बहुत ही सुन्दर मंदिर है बहुत ही सुन्दर मंदिर ही सुन्दर मंदिर है और मेरे पैर के नीचे आगया था मोटा वाला मारकर जिससे मैं बैलेंस नहीं बना पाई और मेरा पैर फिसल गया और घुटने में मेरे बहुत तेज चोट लगी थी बहुत भी नहीं चला जा रहा था बहुत ज्यादा चोट लगी थी तो आप बस दर्शन करके हम लोग निकल रहें कर अका है